सब्सक्राइब करें एड्मायर ब्यूटी चैनल को और परावर में है घंटी का आइकन उसे दबाना ना भूलें हलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल एड्मायर ब्यूटी और मैं हूँ अंचली फ्रेंट्स आज मैं आप लोगों के साथ पिंपल्स को रिमूव आप कैसे घर पे इजीली कर सकते हैं उसकी रेमेडी लेकर आई हूँ यह यूज करती हूँ खुद इसलिए मैं आप लोगों क लिए तैयार की है और इसे में काफी टाइम यूज कर चुकी हूँ और फस्ट एप्टिकेशन में ही इसके बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिलते हैं यह रेमेडी आपको सिर्फ और सिर्फ एक दिन के अंदर ही रिजर्ट दिखाने वाली है आपके जो पिंपल्स हैं उनको ब बस्टिड है और मेरी खुद की यूज की हुई है मेरी खुद की रिसर्ट से बनाई हुई है तो इसी लिए मैं इसको लेके काफी कॉंपिडेंट हूँ तो चलिए फरेंड चल्दी से शुरू करते हैं तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा मु प्राइब करते हैं इसलिए यह एकनी के लिए परफेक्ली वक करती है यह एकनी का जो हीलिंग प्रोसेस होता है उसको स्पीड अप करती है बढ़ा देती है और मुद्दानी मिटी लगाने से डेट स्किन सेल्स रिमूव होती है और यह ब्लेक हैट्स और वाइट हैट्स को भी रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगी इसे अपलाइ करने के बाद आपको नैचरल हेल्दी एंड ग्लोइंग स्किन मिलेगी स्किन टोन भी यह एवन बनाता है नेक्स्ट यो प्राड़क्ट में लेने वाली हूं वह है नीम पावडर तो यहां पर मैं हर्पर टॉनिक क नीम पावडर ले रही हूं एक तम प्योर एंड नैचरल प्राड़क्स आते हैं इनके लिंक्स आपको डिस्केप्शन बॉक्ट में मिल जाएंगे सबके तो फ्रेंट्स यहां पर जो नीम पावडर मेने लिया है यह एंटी बैक्टिरियल होता है एंटी इंफलमेटरी प्र ना भी सकते हैं घर पे या फिर नीम की लीव्स को पीस कर भी आप यूज कर सकते हैं अब हमारी रेमिटी के अंदर एक स्पेशल सा ओयल जाने वाला है जो कि हर्बडाउनिक का है संफ्लावर सीट्स ओय फ्रेंट संफ्लावर ओयल जो होता है एक्ने के लिए बहुत ज्याद करते हैं और एंटी ऑक्सिडंट इसके अंदर होता है जो कि आपकी स्किन के लिए काफी बैनिफीशल होता है और ये इसकन में एजली अब्जॉब भी हो जाता है और पोर्स को जो आपकी स्केने चोड़ चोड़ते चिदर होते है ना उनको क्लॉग भी नहीं करता दो तीन हम इसके अंदर डालेंगे टी ट्री ओल की तो इसके अंदर एंटी इंफ्लमेटरी एंड एंटी माइक्रोवेल प्रॉपर्टीज होती है जो कि एक्ने ब्रेक आउट्स को जल्दी हील करती है नेक्स्ट हम डाल रहे हैं इसके अंदर पीपर मेंट एसेंशल ओल फ्रेंड्स तो यह आएल भी नाचरलि इसकें को कुलींस करता है और इसमें कूलिंग एफेक्स भी होते हैं जो की हैकने की एरिडेशन औあの को सुग करता है अभी हमने इसके अंदर जो ताले हैं उसको डालूट करने के otherwise आपको irritation हो सकती है क्योंकि वो थोड़ से sharp होते हैं अभी हम सारे ingredients आपस में अच्छे से mix कर लेंगे आप लोग के साथ मैं एक multi-purpose product भी share करना चाहती हूँ जो की है ये pure tulsi drop multi-purpose मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसमें pure tulsi arc है तो आपको जहां भी tulsi की जरूरत हो आप इसे use कर सकते हैं और आप इसका use काड़ा बनाने के लिए भी कर सकते हैं जिन लोग के घर पर tulsi अविलेवल नहीं है और वो काड़ा बनाना चाहते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे benefit होते हैं आपकी immunity को boost करने के लिए काफी फायदे मंद है क्योंकि इसके अन्दर आपको पांक तुलसियों का आर्क मिल जाता है यानिकि पांच तरहां की अलग अलग तुलसियों का आर्क आपको इसमेन पांधर ब्युतमिन D. 30 बीज के अंदर है जो की आपकी immunity को boost करने में आपकी बहुत help कर सकता है और ये हमारी remedy में भी बहुत अच्छे से work करने वाला है तो यहां पर मैं 3-4 drop यूज़ कर रही हूँ Pure Tulsi Earth की Friends, Tulsi में anti-fungal properties होती है और ये आपके acne breakouts को skin से remove करती है और आपके acne बहुत जल्दी आपके face से कायब हो जाएंगे तो ये mixture के अंदर हम अच्छे से अभी mix कर लेंगे अगर आप चाते हैं बाई करना ये Tulsi Drops तो आपको link description box में मिल जाएगा वहां से जाकर आप चेक कर सकते है तो ये देखिए हमारा जो anti acne pack है वो बिलकुल तैयार हो चुका है और मैं आपको अरड़ी बता चुकी हूँ ये इतना जादा powerful है इतना जादा effective है कि आपको first application में ही result दिखने start हो जाएंगे तो आपको इसको कैसे apply करना है वो भी आप बात कर लेते हैं तो friends ये pack आपको अपने affected area पर apply करना है जहाँ पर भी आपको acne और pimple है वहाँ पर आपको पहले इस pack को massage करते हुए लगाना है अच्छे से massage कीजेगा कुछ seconds के लिए और उसके बाद अपनी skin पर इससे सूखने के लिए छोड़ दीजेगा जब ये pack आपका सूख जाएगा आपकी skin के ऊपर तो आप इसे normal water से wash कर सकते हैं लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि बिल्कुल भी आँखों के आसपास के area पर इस pack को आपको नहीं apply करना है क्योंकि इसके अंजर हमने ऐसे essential oils मिलाए हैं जो कि आपकी eyes को irritate कर सकते हैं कि यह काफी sharp होते हैं वो आपके acne पर परफेक्ली काम करेंगी और किसी भी तरीकी कोई irritation इस pack से नहीं होती है लेकिन कुछ लोगों को तो herbal ingredients तक suit नहीं करते तो आप लोगों से एक request करूंगी कि लगानी से पहले एक patch test ज़रूर कीजेगा patch test अगर आपको irritate नहीं करता है तब इस pack का use कीजेगा तो friends ये remedy आपको alternate days में लगानी है यानि कि अगर आज आपने इसे apply किया है तो फिर कल नहीं लगाईएगा उसके अगले दिन आपको लगाना है एक दिन का gap दीजेगा ताकि आपकी जो acne है अच्छे से heal हो पाएं आपको result clearly दिख पाएं और जब आपके acne बिलकुल सूख जाएं तो इसका use करना बंद कर दीजेगा दो से तीन बार के application में ही आपको बहुत अच्छे से result मिलेंगे तो ये थी मेरी आज की remedy friends definitely आपको इसे result मिलने वाले हैं क्योंकि मुझे भी जब pimple हुए थे मैंने भी इसी remedy को बना कर use किया था और मेरे एक ने भी एक बार में काफी हद तक सूख रहे थे तो ट्राइ जरूर करना घर पर और अगर वीडियो पसंद आती है तो सबके साथ शेयर करना नीचे रेड बटन है उसे प्रेस करके चैनल को करना सब्सक्काइब अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं और अब मैं आप लोगों से मिलूँगी एक और यूफूल वीडियो के तिल देन बबाई